नमस्कार, श्री सुस्थानी माता की जये। श्री सुस्थानी को यो कथा सुनी सके पसी येस ब्यूटियो हेर नो हुने जो कोईले जांबटा हेर दयो हुनाँचा। क्लिपाया यो चैनल लाइपने सुस्क्राइब गरी दिनोला। र क्रमिक रूपमा स्रीशोस्थानी ब्रतकतागा सबय अधायाहरू यो चैनल मा इहाले सुन्न सक्नू होनेचा। सबय बन्दा पहिले कथाको प्रारंबमा गरिने स्तुती। यम ब्रह्मा भरुनेंद्र रुद्रमरुता श्तुन बंधि दिव्याई श्तवै पेदै सांगपता क्रमपनी सदरिगा यंतियम सामगा ध्याना बस्तितत कतैना मनसा पश्यंतियम योगिनो यसांतमन बिदू सुरा सुरग्रना देवाय तस्मैनमा। श्रीमा चंत्मना चर्चितो जललपू सुक्रम बलाम लिका मला लमकलित कुंडला प्रभिलसन मुक्ताब बली सोबिताग। सर्मग्यान निदाना पुस्तकतरा रुद्रक्ष्यमालकरा बाग्देवी बदनाम बजे बसतुमै त्रोल्यक्यमाताचिरम। मुकम करोती बाचलम पंगम लंगयती गिरम यत कृपाता महम बंदे परमानन्द मादबं। नम भगवते तस्मै ब्यासाय मितते जसे यस्यम प्रसादात बक्ष्यमी नाराण कथा मिमाम। नायराणम नमस्कृत्य नरच इवन नरुत्तमम देवी सरसती व्यासम ततो जय मुदिरयत। पुस्पन्जली पुस्तक माँ चड़ाय पसी बक्ताले कथा बनना थालन। शुरताले एक चित भायर कथा सुनन। अथा त्रितियो ध्यायर। कुमारजे आगेगर्णोंच हे अगस्तिमुनी अस्टप्रजापती मां सबवन्दा जेठा दक्षप्रजापती थिये। तिनकी बिरणी नामकी सांदुई एवम पति ब्रता इस्त्री थिये। विरणी गर्विनी भाईन रद्दसमा स्पुर्ण भाईपसी पूत्री जन्मीन। कस्ती कन्या बने हजार सुर्यको जस्तो तेज भायकी। 32 लक्षनली युप्ता पद्मपत्र जस्तो नेत्र भायकी। अरण उदाय भाय जस्तो रक्त बढ़न भायकी। हाती का सुन जस्तो हात भायकी। कदली इस्तमब जस्तो तिग्रा भायकी। चंद्रमा जस्तो उजल र सान्त मोख भायकी। यस्ती परम सुन्दरी कन्या जन्मे की देखी। दक्षय प्रजापती ले आनन्द मान देए। आपना गुरु प्रहेत बसिष्ट आदी जोतिसी हरुलाई डागी बिदी पुर्भक न्वारन कराये। सबी रिशी जोतिसी ले गणना गरेरा भने। ये दक्षय प्रजापती इ बालिका को नाम सती दिवी भन्ने। तिने भुवन मा प्रख्यात होने छा। दक्षय प्रजापती ले भजन कराये दक्षिना दी बिदा करे। सबी जना आपना आपना आश्रम मा गए। ये मुने योकुरा धेरे लामचा। तापनी म संक्षेप मा बंदचु। तेसपसी बिरणी का क्रमेले तेतिसकोटी कन्या जन्मे। ती सबै लाई। दुबई दमपतीले यथा योक यरूप मा पालन करे। अनि अगस्ट्य मुनीले सदे। ये कुमार ती कन्या हरुको विवा तेतिसकोटी देवाता संग कसरी भाय। त्योपनी सुन्ने इच्छाचा। तेतिसुनी कुमार आग्या गर्दसन। ये अगस्ट्य मुनी एक दिन सुर्ग का देवता रीशी, यक्ष, गंदर्व, किन्नर, दस दिक्पाल, जम्मावई, सभा गरेर भने। आमरा स्री शैनन दक्षप्रजापती का तेतिसकोटी कन्या विभा गरूं। किन्या माग्न कसलाई पठाउने, भनी मतमिलाई नारद जिलाई डागे सब्वें कुरा बुजाएर रध्ध्षृ प्रजपती कहां कन्या माग्न जामभंदा नारद जिले सुइकार गरी दक्ष्प्रजापती का गर गरे। दक्षय प्रजापती ले उचीत शिष्टाचार गरीर के कामले पालनु भायेको बनी सोधे। आफुलाई देवता हरुले पठायेको कुरा सुनाई। ये दक्षय तिम्रा तेतिस कोटी कन्या तेतिस कोटी देवता हरुलाई देवु भने। नारद जीका कुराशुनी दक्षय प्रजापती प्रसन्नभाईर भने। ये नारद तिमिले असल कुराभने封। म धण्य रहेचु। मेरा तेतिस कोटी कन्या, तेतिस कोटी देवतालाई तीम्रु बचनले दिये। योटी सती दिवी मात्र दिने चैना, किनकी मेरा पूत्र चैनान, संपतिको रक्षया को गरला, अन्या सबेक अन्या तिमी जहिले बन्चौू, र जसलाई जसलाई दिना बन्ने चौू, उसलाई दिने चौू, अब यहां बाट गईर, विभाहको दिन ठहराई, पठाउन लग बनी अन्यक उपचारले पुजा गरे, नारद जी दक्षय सित बिदा मागी सरासर बर स्वर्ग गए, नारद आयको देखी देवताहरूले तिमी गएको काम के भायो बनी सोदे, नारद जीले सत्य देवी बायक अन्या सबेक अन्या कन्या दिन चू भने भन्यकूरा सुनाए अन्य देवताहरूले धन्य नारद मुनी बन्दै प्रसमसा गरी विभाहा को दीन ठहराई पठाए, तिस पची विभाहा को सामगरी तयार गरी देवताहरू कन्यादान लीन वनी दक्षका गरपुगे उनले देवताहरू आयको देखी आनन्द मांदै मंगल लियात्र गरदै अफनो मर्या दाले सते देवी बाहेक तेतिस कोटी कन्या नारद जिको आग्या अनुसार तेतिस कोटी देवतालाई कन्यादान दिये देवताहरू कन्यादान पाई हर्चपुर्वक आफना आफना श्त्री ली आफना आफना आपना आस्रम मा गए यो ब्रितान्त कैलास परवत्मा रहेका सीव जिलित हापायर देवता हरुले मलाई बायक पारी एक बचन पनी नसदी आफु आफुले कन्यादान लिये चन। कैलास को स्वामी भायर पनी मेरा स्री चैनन अब मलाई कसले कन्या देला भनी द्यांद रिष्टिले बिचार गरी हेर्दा दक्षकी त्यर्तिस कोटी कन्यामा सब बंदा जेठी बाकी नहीं रही चन। देवत हरुले मेरो मर्यादा राखे कै रहे चन। अब ती कन्याम मागना कसलाई पठाउं। आफ ही जान्चो भनी दक्षका गर गए। दक्षकी ले माधब आउना लागेको परेवाट देखी बीरणी सित भने। हे श्री त्योग आउना लागेको महादेव हो क्ये भन्ना आयो। बनी कुरागरदा गर्दी महादेव घर मनी पुगे र बलाणु भय। अनि दक्ष ले ज्याल बाटा हेरे र माती आईज भनी डाके रस्षोदे, हे महादेव आज तो मेरा घर मा क्ये कामले आईज, भनी हेला गरे र बोले, महादेव बन्नोंच, हे दक्षे प्रजापती, तिम्रो घर आउने मेरो अरुके ही प्रयोजन थिये न, तिमीले क्रिपा गर्णाले तेतिस कोटी देवताले कन्यादन पायरा उदार भाये, अब सत्य देवी रहेगी रहेचन, मयोगिय पनी छू, ति कन्या मलाई क्रिपा गरा, महादेव को एस्तो बचन सुन्ना साथ दक्षय अत्यंत्य रिषाई भने, ये पापिष्ट महादेव, मेरी कन्या सत् चरी होले, तो कस्तो बने मसान को खरानी घसी, सर्पो को गहना लगाई, बागा को छाला ओडेर, डमरू त्रिशुल्डी, बुडो साडी मा चोडे रहेंने, बिस बांग दतुरो खाई, भूद प्रेत ली मसान मा बसने, दिगंबर देखदय मा पनी गिन लागने, इस्तो त करेको सुनी, साराई ने चिता दुखाई बाईर आये, न दिने भाई दिन न भने, बाई जान्तियो, एस्तो निन्दा गरने कामाई थिये न, अब कहा जाऊं, के गरूं, तीको निया कसले मलाई पारी देला बढने, तरका बितरका गर्दी, विश्नु को बईकुन्ट धाम मा पुगनु भायो, विश्नु ले संकरजी आये को देखी, हतापता उठेर, उच्चो आसन मा बसाली, के काम ले आजा परिश्रम गर्नु भायो, बनी सोदे, अनि महादेव आफुले दक्षे का घर गये को र, उनले दुर्वाच्य बोली, अपमान गरे को सब इकुरा सुन मा पार लगाऊन ला, हजूर ले संधिया गर्नु पर देना, मा दक्षे को घर जान छो, मा फ़र्केर नाउंजल हजूरी याई राज गर्नु हला बनी महादेवलाई परखाई आफु दक्षे प्रजापती को घर जान बायो, दक्षे ले विश्नु आये को देखी, मा ती ड इने भाय मात्र माग दाशु। तेती सुना साथ दक्षले भने। ये विष्णु। तिमीले मागे बसी जे बस्तु भाय पनी दिनेचु। के चाहियो आग्यांगर ये ती सुनी विष्णु भन्नोंच। ये दक्षे प्रजापती म वयकुंठको अधिपाती भायरापनी मेरा स्त्री छाइनन। ती मीले क्रिपा गर्नाले तेती स्कोटी देवता कन्यादान पाई उदार भाय अव सती देविचिन। ती मलाई क्रिपा गरा। विष्णु को येस्ता बचन सुनी दक्षे ले चिन्ती थोदाई भने। ये विष्णु मेरा पुत्र नहुनाले संपती को रक्षय गर्ना राहेको। दिनुता उची थिये ना। तर बाचा गरेको हुनाले दिन कर लागे। ती कन्या तीम रिवाइन अव सुधिन ठराई कन्यादान लिया। ये दक्षे को बचन सुनी विष्णुले हों चा बनी भयकुन्ठ जानू भय। और विष्णु आय को देहे र महादेवले सद्नू भय। विष्णू तीमी गय को काम भायो तो विष्णुले उतर दिये हे इसोर मगय को काम पूगला जस्तो तो भायो तर आफेलाई बनी मागे राएको छू हजुर ब्रिद्ध सन्यासिको रूप धारन गरी कौन्यादयान दिने ठमा आइ बिक्ष्या मागणू रा मलाई बिख्षा नदी कन्यादान दिये लिने दिने दुबैला श्राब दिने चु भन्नु हला। अनी महें सन्याशी मेरो लगन बित न लागियो कन्यादान वैशके पसी बिख्षा दिने चु न सराप। बरु यहां आयरा बस बनी आफु बसे के ठ्याओमा बसाली राखने चु रा दक्षाले कन्यादान दिना आखा चली सते दिवी को हात हजुर को हातमा पारी दिने चु येश दिन यो बेला आउनो वला बनी दक्षा सित बायको सबै विबरन एके गरी सुनावनु बायो। विश्णु को कुरा सुनेर प्रस्ण भैका महादेव अवस्य आउने चुबनी गद गद चितले कैलासमा जानु भयो। इती श्री स्कंद पुराणे के दारखंडी माग महातमे कुमार अगस्ते संबादी श्री सुस्तानी ब्रतकधायम दक्षा कन्या बिवाह बरनम नाम त